हेलो इस्टूरेंट्स आज के इस वीडियो लेक्चर के द्वारा हम एक फिर नेम ली एक्शन्स को आगे पढ़ने जा रहे हैं यह जो नेम ली एक्शन्स है वो डिपेंड्स करता है नेचर पे नेचर मींज क्या कि यह कोश्चन्स ऑक्सीजन वन एन ऑक्सीजन टू एलडिहाइड कीटोन कार्वाग जली के सीड को रिलेट कर दिया है अलकोहल फेनॉल इथर से तो इसमें बहुत अच्छा यह री एरेंज्मेंट रियक्शन है फ्राइज साहब के बारे में दिया हुआ है उनके बारे में जो जानकारी है डिस इनिवर्सिटी से पढ़ते थे उसारा जानकारी इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगा रियक्शन का नाम समझी गए फ्राइज रियक्शन है लेकिन एक्चुली यह रियक्शन में रियरेंज्मेंट होता है जानते होंगे कि रियरेंज्मेंट क्यों होता है एस्टैबल stability को gain करने के लिए reinforcement है फ्राइज री एर्रेंजमेंट री एक्शन दोध फेमस री एक्शन से है ना इसको हम ऐसे इस पकार पढ़ें तो जैसे हम लोग पढ़ते हैं है फर्स्ट पॉइंट री एक्शन होगा उसके बारे हैं परते हैं तीसरा पॉइंट में मेकेनिजम चौथा जिसमें फैक्ट्स है इसमें बहुत थर्मोडियनमिकली बहुत सब्सक्राइज रिलेटेड है चौथा पॉइंट को तक जरूर देखना है और वो पॉइंट से पॉइंट से लेके मसी तक है ठीक है तो हम लोग पढ़ना क्या करें स्टार्ट करें फ्राइज रियर्जमेंट पहला पॉइंट इसका है डेफिनिशन एक्चुली होता इसमें क्या है कि इस्टर जो होता है एरोमेटिक इस्टर इसको हम आराइल इस्टर भी करते हैं वो हाइड्रस अल-C-L-3 के साथ रियक्षन करेगा रियक्षन करने के बाद वो जो कंपाउंड है वो हाइड्रोक्सी कीटोन में कनवर्ट हो जाता है रियक्षन का फ्रेमोग फिर दिमाग में रखना है कि एराइल इस्टर फेडिल क्राफ्ट रियेजेंट के साथ रियक्षन कर रियेजेंट का साइन होता है रियर्म्हेंक रियक्षन का कही हो है है रियक्षन इन हुच बिक आरइल इस्टर रियक्ष परेडिल क्राफ्ट BCS-3 है टीपने लोच्ञ, daici, टीजरी टीडीपर्त, फवीजन अध्धिर्स, Hydroxy-Aromatic-Ketone, that very rearrangement reaction is known as Fry's rearrangement reaction. यह Fry's rearrangement का, rearrangement पर लिख दिया है, और इसी का यह arrow भी है, reactions, ओके, तो main objective इसका समझ गए होगी, कि इस reaction में हमको क्या करना है, ठीक है, अब इसमें यह तो थोड़ा सा partial दिमाग में गया होगा, complete दिमाग में इसके equation से जाएगा. इसका क्या equation है उससे, तो second point, अगर हम उसके equation पर विचार करें, तो इसका equation होगा क्या? देखना, यही चीज को equation में कैसे frame करेंगा, तो aryl ister है, aryl means benzenering आ गया, और यहाँ पर O है, और यहाँ पर क्या कर देते हैं अबरो, CO, CS3, यही हमारा क्या हो गया? aryl ister हुआ. CO, CS3 आके, जूल जाता है, तो यह जो reaction हुआ, इस ortho पर और para पर add होना, और इसी का नाम हो, यानि, इसके यहाँ से जो hydrogen है, रिप्लेस करके यहाँ गया होगा, और यहाँ से, जो CO, CS3 वहला यह जो part है, acylenium iron, जो ortho पर shift करता है, और क्या? पैरा पर shift कर दिया, अब यह product बन गया, इसका नाम निकले के लिए, यह senior function doop है, इसके respect में, तो यह 1 हुआ, यह 2 हुआ, तो 1 के bracket में, 1 के bracket में क्या लिखेंगे, 2 पर क्या हो गया? hydroxy, रिंग बेंजीन है, बेंजीनिंग उसी पर है, तो बेंजीनिंग को branch में हम लोग क्या करते हैं, फिनाई, दो carbon का हो गया, दो carbon का क्या होगा? इथ, single bond in, और 1 पर क्या हो गया? on, कि tone में क्या लगता है? on, या 1 को नहीं लिख सकते हैं, के बार इथानोन भी लिख सकते हैं, और यहाँ पर भी वही निमनलेक्लेचर होगा, के बार नाम में क्या कर देंगे? इस position is 1, तो 2, 3, 4 हो गया, तो यहाँ 1 के जगा पर क्या कर देंगे? 4, इसके 1 में, 1 पर होगा ही, 1 ब्रैकेट में यहाँ पर क्या लिख देंगे? 4, 1, 2, 3, 4, 4 hydroxy phenyl, इथानोन, यह इसका UPSC, रूल के हिसाब समलों जेनरली जानते हैं, कि ortho product minor होता है, दो product जब बनता है, पैरा product major होता है, लेकिन यहाँ पर special under reactions देखेंगे, thermodynamics का condition देखेंगे, यहाँ पर यही product जो हो गया है, यह क्या हो गया है? इंट्रा-molecular hydrogen bonding के कारण, इंट्रा-molecular hydrogen bonding के कारण, major product बन गया, जबकि होना चाहिए major product यह, लेकिन यह specific bonding है, जो stability factor को decide करता है, तो this one is major product, और this one is minor product, लेकिन इसमें thermodynamics का condition है, इसका मतलब है, temperature का variation पर यह temperature पर फिर वहाँ पर किसी खास temperature पर kinetrically यह stabilize हो जाता है, तो यह major हो जाता है, उसको आगे के में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं, कहां पर क्या होगा, इसके बारे में, इक्वेशन समझ गए, तब यहाँ पर चर्चा उठता है, का oxygen 1, oxygen 2 का क्या relation, यह तो इस्टर हो गया, यह तो oxygen 2 का compound है, तेकर यह बना कैसे, तो बस simply यह कहां से बना, तो यह बना है किस से, फैनोल से, फैनोल इस oxygen 1, यह क्या है, oxygen 1 का compound है, यह oxygen 2 का compound है, इसको reaction कर वाएंगे हम लोग, naos के साथ, तुम जानते हो na plus, oh minus, और इसका जो lawn pair होने के कारण, यह यहां पर lawn pair है, lawn pair और यह more electronegative atom होने के कारण, यह क्या करेगा, h पर अपने पर attack किया, गीचा, गीचा तो यहां minus, यहां पर plus, और यह जहां plus बना, यह क्या किया, h को लेते होए, यह इसको निकल गया, तो यहां पर क्या h2o निकल गया, minus h2o, और बना किया, na जाके यहां पर जूर गया, तो product में क्या हुआ, यहां पर ONA जाके जूर गया, plus, minus, अब simple reactions करवाएंगे, हम लोग रियक्शन जो करवाते हैं, इस reagent का नाम जानते होगे, COCS3 है, यहां हम NaOH डाल दें, kinetically control करने के लिए pyridine भी यहां पर डाल देते हैं, जो promoter या catalytic activity में काम करता है, क होगा, जब यह डाले, तो CL, इस Na, के Na, CL निकल गया, और CO इस position पर जाके जूर गया, यह को CO जूर के प्रोड़क्ट में आ लिए, तो Oxygen 1, यह Oxygen 1 में इस कुन प्रोड़क्ट है, फैनॉल, यह Oxygen 1 का compound है, और यह इस्टर है, यह किस का compound है, Oxygen 2 का compound है, इस इस्टर का क्या न और 1 पर क्या होगा, O8, इस्टर में क्या लगता है, O8 लगता है, यह compound बनके तयार हुआ, तो यह इसका simple सा reaction हो गया, फ्राइज रिएजमेंट का, एक्चुली रिएजमेंट यहीं से हुआ, यह तो reaction हुआ, इसके बाद यह रिएजमेंट हुआ, यह से स्टेप को clear हो गया ह इसरा point हम लोग क्या पर है, इसके mechanism के बारे हैं परते हैं, तो mechanism में इसमें होता क्या ही, बहुत जवर्दस पॉइंट है, इसका जो basic conception है, बहुत अच्छा है, और mechanism किसी भी reactions का backbone होता है, जैसे सब आदमी जानते हैं, जानने नहां समझना है, अब हुआ कैसे, reaction तो समझ गे ह हुआ क्या, reaction में especially हुआ है, कुछ नहीं, reaction का जो basic skill turn था, वो क्या था, ये, ये ALCL3 आया, और थोड़ा सा heat किये है, और हलका सा condition डाले पर ये alcoholic बढ़ गया है, इसके orthो पर CO, CH3 जुर गया है, और second में para पर जुर गया, अब kinetically क्या होगा, इसके लिए हम next point में बताते हैं, क् अब हुआ, इसका समझना, कैसे ये हुआ, कैसे ये उठके क्यों गया, अपने आप तो होता नहीं है, सब में thermodynamical, kinetical reasons होता, जो stability, main objective है, stability को गेन करना, इसमें होता यूँ है, कि ये जब हमारा इस्टर वला ये group हो गया, OCO, CS3 है, ये reaction करेगा, इसके साथ, ALCL3 के साथ, हम electron poor species है, electron इसको electron चाहिए, electron चाहिए तो electron इसको मिलेगा कहां से, इसको electron यहाँ पर तो lawn pair है, ये lawn pair इसको electron क्या किया, बताओ, प्रोभाइड किया, जब lawn pair दो electron इसको चला गया, इसको भी प्रोभाइड किया, तो इसका, ये aluminium का linkage oxygen के साथ हो गया, oxygen का electron को कमी फील किया, तो हम ऐसे कुछ तो लिख सकते हैं, reaction में यह तो है ही, यहाँ oxygen पर CO था, CO के साथ CS3 दे देते हैं, जो ऐसे दिया हुआ है, और यह oxygen का जो दो electron था, यह AL, CL3 के साथ लग गया, इस पर एक lone pair है ही, तब ही एक plus आ गया, और यहाँ पर एक क्या आ गया, माइनस आ गया, यह एक additive product बन के तैयार हो गया, ओके इतना तक सब को clear, अब chemistry यहाँ पर क्या कहता है, chemistry कहता है, कि bond का strength, यह कहावाद जानते हैं, जिसकी लाटी, उसकी बैंस, strength किस पर depend करता है, electronegativity का difference, जादा है, इसका electronegativity का difference जादा है, इसका electronegativity का difference क्या है, कम है, तो एक bond को तो तूटना है, क्यो किसी एक bond को जाना परेगा, चाहाई इसका electronegativity difference बहुत जादा है, जादा है, तो दो factor होते हैं, polarity भी जादा है, लेकिन metal के साथ होने काण इसका stabilize हो जाएगा, तो second case में यहाँ पर क्या हो गया, तो इसका जो दो electron है, यह चला जाएगा, यह oxygen घीचेगा, यानि इस carbon को, का electron chain के oxygen अपने आपको पर दो एक जो लॉन पेर ला लिया, इसका plus charge क्या हो गया, disappear कर दिया, तब देखो, हुआ यूँ, कि ओपर एक लॉन पेर पहले से था, एक लॉन पेर आउर आगया, और यहाँ पर क्या हो गया, ALCl3, और यह बैचारा क्या हो गया, यह निकल गया, क्या पर जा गया, plus, plus, अब बगल में क्या था, CS3, इसी का नाम हो गया, acylium ion, क्या acylium ion, क्या acyl group है, acylium ion बनके तयार है, अब प्लस रूटता है, कि यह acylium ion बना, इसका मतलब यह stable की reactive, तो यह stable है, क्यों stable है, इसमें resonance है, क्यों resonance है, देखो, कि यह जो group है, यह pi electron जो है, यहां पर प्लस यहां आ जाएगा, यानि यह pi ले pi bond होने के कारण, यह अपने आपको stabilize कर रखे रखे, तो इसका मतलब, इस system में exist करेगा, यह pi आ जाएगा, अब रिंग तो बेंजीन का था, यह ring बेंजीन का है, अब हुआ क्यों, अब हुआ यो, कि जब यह यहां पर से electron चला गया, तब इसका जो bonding का formation, इसका bonding का formation क्या हुआ, दो electron चला गया, दो electron गया, एक lawn pair आ चुका है, यहां पर एक bond बन चुका है, तो इसका positive, लेकिन यहां जो electron लिया है, यह तो अधिकता फिल कर रहा है, यह अधिकता फिल कर रहा है, और इस पर जो positive charge था, वो positive charge इसका क् अब रूल के हिसाब से अब यहां पर स्पेसीज एटाक करेगा अब स्पेसीज का क्या एटाकिंग क्या चीज़ एटाक करेगा तो फिर वही एसी लीनियम आयन CO CS3 जो है ये सिस्टम में तो ही ये चाहेगा इलक्ट्रोन को लेना इलक्ट्रोन इसको कहां से मिलेगा देखना है दा बारी कीसी देखना है तो यहां का जो इलक्ट्रोन पर इस पर लॉन पेर होने के कारण ये long pair इसके resonance के कारण ये घिचाएगा ring के तरफ, ring के तरफ देया, तो mesomeric effect operate हुआ, तो mesomeric plus m effect या plus r effect भी का सकते हैं, operate हुआ, operate होने के बाद, जहाँ operate होगा इसके ortho position, दोनों ortho, और ये मेटा पर कुछ नहीं, और ये पैरा पर electron density क्या हो गया, बढ़ गया, अब जब ये electron density बढ़ गया, तो electron को accept करना चाहेगा, तो electron को accept ये कैसे करेगा, कैसे, कहां से attack करेगा, तो ये जो group आया, यहाँ पर density बढ़ा हुआ है, तो यहाँ से πाई electron, jump किया, move किया, किसको इस selenium ion को stabilize करने का, accept करने के लिए, तो हुआ क्या, हुआ कुछ इस प्रकार, हुआ ये कि यहाँ पर bond है, यह bond चला गया, उस पर यहाँ OCS3 है, और यहाँ का जो bond आया, यहाँ का यह bond उठके चला गया, इसको मदद करने के लिए, तो यहाँ मदद करने वञा, यह दोनों electron, अब यह दोनों electron बन गया, यहाँ पर आ गया, और यहाँ पर आ गया क्या चीज़? CO और क्या आ गया? CS3, यह इसका product का क्या किया? formation किया, तो भो लोगों सर्ण, यहां पर तो यहां पर मुन्ट करने पर यहां पर कॉन चार्ड आजाएगा, डवल बॉन्ट आजाने के कारण यहां पर कॉन चार्ड देने के देंगे, यहां पर पॉजिटिव जाएजे, अब इसको भी 4 हो गया, 1, 2, 3, 4, सब स्टेबलाइज है, यहाँ पर भी 4 है, 1, 2, 3, अर एक हाइड्रोजन तो यहाँ पर भी चिपा हुआ, अब बात यूं हुआ कि इसका रेजोनेंस बी स्टेबलाइज हो गया, यह खुद क्यों स्टेबलाइज करना चाहेगा, अपने आपको स्टेबलाइज कैसे कर यहाँ OCS3 नहीं है, यहाँ पर क्या है, ALCL3 है, यहाँ पर कौन चार्ज है, माइनस, अब यहाँ पर यह तो प्लस आ गया, अब यहाँ पर यह प्लस आ जाने, यहाँ पर जब यह प्लस आया, तो यह जो बॉन्ड था, यह बॉन्ड फिर उठके कहां चला गया, इस पोजिश 3 हो गया, AL, CL 3 हो गया, यह माइनस है ही, यह bond उठके चला गया, अब यहाँ पर दो-दो lawn pair, और यहाँ पर क्या आ गया, यह bond आ गया, resonance है, resonance is stable, CO, CS 3 हो, अब system में तो H+, है, H+, यहाँ पर माइनस निकल गया, क्या चीज़, H+, यह H+, क्या करेगा, अब यहाँ पर protonation करेगा, यह H+, जाना चाहेगा, कहाँ पर, यह lawn pair जहाँ इसको मदद किया, तो lawn pair मदद कर दिया इसको, तो यहाँ को फिर इसको oxygen पर plus आएगा, कमी आएगा, अब जो oxygen इस aluminum को मदद किया था, यह क्या करेगा, अपना दोनों ले ट्रॉन को अपने साले से हैं, एक lawn pair इसका out आ गया, यह ring तो ऐसे ही है, इसके ortho position पर क्या आ गया, CS3, यही मेरा क्या हो गया, major product, यही इसका मैंकरी जोगा, फिर से एक बार इसको refresh करना है, हुआ क्यों, ALCL3, यह Lewis seed है, Lewis seed को electron का कमी है, यह electron, pi electron free है, electron attack किया, दो electron इसको मिला, इसके पाथ 6, 2, 8 हो गया, इसका एक bond, नया bond बन गया, यह positive, negative, यह यहाँ पर charge आ गया, क्योंकि इसको अधिकता हुआ, कितना था उससे, इसको कमी हो गया था, यह plus आ गया, positive salineum iron का formation किया, यह resonance stabilizer क्यों, यह plus को जब यह आ आएगा, तो यहाँ पर plus आ जाएगा, यानि यहाँ पर यह bond shift किया, तो plus यहाँ पर आ जाएगा, तो resonance के कारण यह system में पाया जाएगा, system में पाया जाएगा, तो अब यह बना, यह जब यह oxygen पर long pair है, यह ortho para position को electron rich करेगा, यह ortho para directing group होता है, rich किया, तो यहाँ पर अब इस linium iron जो बना हुआ था plus वो जाके ortho पर attack किया, जब ortho पर यह attack किया, तो ortho पर attack करने पर यह attacking से यह pi bond उठके चला गया यहाँ पर, जिसमें यह यह बनाया, और यहाँ पर कमी हो गया electron को, कमी होत तुरत यह long pair इसको दे दिया, तो देखो, अब यहाँ पर भी 4ound हो गया, 123本, अब इसका regionance destabilise हो गया, long pair इसको support किया, long pair जब यह इसको support किया, तो यहाँ पर, sigma बौन इसको support किया, तो ही h पर क्या आ गया प्लस आ गया, हो H+, नीकल गया, minus H+, हो गया, यहां resonance से stabilise हो गया, अब जहां ही system में H+, है, system में क्या है हमारा, system में हमारा H+, यह H+, क्या करेगा, इस पर lawn pair यहां पर क्या-क्या-क्या अटक किया, एच को अपने पर बुला लिया, फिर इस पर प्लस आ जाएगा, जभी बुलाया, तो फिर ये दोनों इलेट्रोन इस से अलमुनियम से क्या घीच लिया, तो निकल गया क्या चीज, जो ALCL3 था, वो ALCL3 निकल गया, यह जो इसका मतलब जो first step में लिये हैं, last step में निकल गया, it is called catalyst, catalyst का कामी होता है, reaction करबा के product बना के निकल गया, तो यह इसका mechanism हुआ, इसका screenshot ले लेना है, और कोई दिक्कत हो तो comment box में जरूर डाला, comments जरूर करना है, okay, आप इसके बाद इसका जो main major point से उस बता देता है, इस facts point पर discuss करते हैं, facts points क्या है, thermodynamics and kinetics का इस section से, क्या होता है, कि अभी ortho product बना और para product बना, पहले ही बता दिये हैं, कि ortho product मेजर हो जाता है, किसके करण, intramolecular hydrogen bonding के का, जिसको chillate करते हैं, तो यहां पर पहला point है, कि कितना ortho बनेगा, कितना para, उसका क्या ratio होगा, 68 to 40 की ratio कराएगा, 3 is to 2 रहेगा, 4 is to 1 रहेगा, क्या रहेगा, वो डिपेंड करेगा, किस चीज़ पर, तो temperature पर solvent क्या डाले हैं, उस पर, आदूसरा क्या हो गया, catalyst कितना amount में डाले हैं, तो ratio इसका पहला facts, कि ratio of ortho and para product, para product, depends upon, depends upon किस पर, depends upon पहला point, पहला point, catalyst, amount of catalyst, कितना amount of catalyst, जो हम लोग फिडिल क्राफ्ट कैटलिस्ट डाले हैं, वो कितना amount में डाले हैं, दूसरा, क्या temperature यूज की है, तीसरा, कौन सा solvent यूज की है, solvent के amount, इस पर depend करेगा, second points, second पहला ही points में, इसका अगर reaction देखके हमनों समझना चाहेंगे, एक reaction से समझा देते हैं, जो बहुत बहतर reaction है, बेंजीन है, OCO, CS3 है, यह resonance कर दिये, है ना, इतना simple करने के लिए, वीडियो बराना हो, इसके लिए ध्यान देते रहे हैं, और यहाँ पर क्या करते हैं, अगर इसको दो condition मिले देते हैं, इधर अगर temperature 165 degree Celsius कर देते हैं, और ALCL3 लेवे किये हुए हैं, तो यहाँ पर जो product बनता है, हमारा product OH जो है, और COCS3 बनता है, यहाँ पर major बन जाता है, और इस पर भी यहाँ पर भी बनेगा, COCS3 बनेगा, COCS3 बनेगा, लेकिन यह क्या बनेगा, यह माइनर बन जाएगा, लेकिन यही reaction का, अगर temperature को 25 degree Celsius ले लेते हैं, यहाँ अगर ALCL3 लेवे किये हैं, यहाँ फिरिल क्राफ्ट काटलिस्ट, तो यहाँ पर जो product बनेगा, यहाँ पर तो फेनोल बना ही, और यहाँ पर भी COCS3 बना लेकिन यह क्या हो गया, यह माइनर बन गया, दूसरा जो product बनेगा यहाँ पर, पैरा product, वो पैरा product क्या हो जाएगा, पैरा product is major product हो जाएगा, यह हो जाएगा major, यह according temperature use के thermodynamical conditions हो गया, यह condition दिमाग में आ गया होगा, यह कहाँ पर मैं, तो competition समें generally question temperature देखना है, high temperature source उपर दे रहा, इसका मतब यह यहाँ पर, यह जो हम लोग अभी concept पर है, chillet वाला concept, intramole के यह काम करेगा, low temperature पर chillation समभाब नहीं, तो यह पहला facts हो गया, second facts और हम लोग ऐसे कर सकते हैं, second facts, मैं पहला facts कर लिए होगे, second fact इसका क्या है, second fact इसको हम ऐसे कर सकते हैं, कि अगर देख रहा गया है कि कभी-कभी UV light के presence में भी यह reaction हो जाता है, तो उसको नाम है photophryze reagement, तो sometime, sometime, this reaction, reaction, proceed, proceed in presence of, plus NC presence of UV light, that is known as, what? that is known as, photophryze reaction, photophryze rearrangement reaction, okay, यह ध्यान देना है, और यह stability का factors और सरा होता है, लेकिन यहाँ पर basic factor इचले, दो हमारा, इसका, यह fact point हो गया, और पांच मा पॉइंट जानते ही है, इसका क्या है था, application, applications के बारे में, details हम description box में डाल दिया है, लेकिन एक, medicines होता है, है ना, उस medicines को बनाने में, इसका काफी, योगदान है, जो katechol, और chloroethanoyal chloride के साथ बनता है, उसका नाम है, उसको synthesis करने में इसी reaction पर बेस्ट है, तो synthesis of, synthesis of adrenaline, adrenaline नाम का chemical है, यह बहुत important chemical है, जो बहुत सरा disorderness को यह control करता है, stress problem को control करता है, यह, that, synthesis of adrenaline, और occurs by, occurs, किसके द्वारा occurs है, occurs by, यह chemical है, जिसका नाम है, katechol, दो hydroxy, one, two, dihydroxy benzene is called katechol, और दूसरा होगा, उसी के साथ, हम लोग लगा जेते हैं, chloroethanoyal, chloroethanoyal, यह दोनों के साथ, हम लोग यह दबा, introduce करते हैं, question कही बार आया हुआ, तो हम लोग इस पूरे reaction को इस वीडियो के द्वारा complete किये, यह, जानकारी को बहुत ज़्याद आगे बराएगा, और competition के लिए तो बर्दान साबित हो रहा है, तो वीडियो को अच्छा लगा होगा, जरूर इस पर, पर सबसे importance है, like button को जरूर दबाना, ठीक है, अगर कॉमेंट्स में जरूर कुछ दाना, कॉमेंट दिने से वीडियो बनाना वाला है, कुछ सहानबूती मिलती है, और सहानबूती बहुत catalyst का role, जैसे fiddlecraft catalyst का role play करना है, तो हम मुईद करते हैं, कि जरूर वीडियो अच्छा लगा होगा, और उसको share भी करना है, कॉमेंट्स भी करना, subscribe भी करना, thank you for complete watching, bye-bye.